बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Respected teachers and dear students, अस्सलाम वालेकुम। I am Waqas Ahmed. Today we will discuss about mathematics grade 1. This is our lesson number 7 from unit number 2. तो टीचर्स, ये Lesson Plan है और Lesson Plan आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब आ जाएं आज के एसएलओ की तरफ। हमारा जो आज का एसएलओ है, देखें, construct addition sentence from given number stories. Means के हमारे पास कोई नंबर स्टोरी होगी और उसको हम लोगों ने रीड करना है, अंडरस्टैंड करना है एंड then उसमें से एडिशन सेंटेंस जो है वो जनरेट करना है। चलिए देखते हैं इससे रिलेटेड हम लोगों ने ईसीसी में क्या चीज डिस्कस की थी। Give the concept of addition sentence जो ईसीसी में हम लोगों ने स्टडी किया एंड क्या स्टडी किया था, two words make and to used in addition sentence after reading the addition story. हम लोग अभी यहां पर एक एडिशन स्टोरी, अ, रीड करेंगे और उससे रिलेटेड जो है हम लोग, अ, जो एडिशन सेंटेंस है वहां से जनरेट करेंगे। अब आ जाए स्टोरी की तरफ। टीचर जो है इस स्टोरी के अलावा कोई और स्टोरी भी क्लास में बच्चों को दे सकते हैं। अब स्टूडेंट्स देखें, इसको रीड करें और try to understand. One day I went to zoo with my friend and we saw penguins. 7 penguins were swimming and 9 penguins were standing on a rock. यहां पर तक जो है हमारे पास एक जो पार्ट है स्टोरी का कंप्लीट हो जाता है। Now tell me how many penguins did I see in all? कौन से पेंगुइन्स कहां पर खड़े थे? जो 9 पेंगुइन्स थे वो स्टैंडिंग ऑन रॉक थे एंड देन 7 पेंगुइन्स जो हैं वो स्विम कर रहे थे। तो टोटल पेंगुइन्स कितने हैं वो आपने देखना है। इनको आप लोग किस तरह राइट करेंगे, इस स्टोरी को अंडरस्टैंड करें किस तरह, जिस तरह मैंने अभी आपको बताया है कि इसको पार्ट्स में डिवाइड करें, जिस तरह ये पार्ट है इसमें डिवाइड करें और फिर उसके बाद नेक्स्ट पोर्शन में क्या है and then tell how many penguins in all. जहां पर वर्ड जो है इन ऑल का, इसका मतलब है कि हम लोगों ने टोटल पेंगुइन्स बताने हैं। देखिए सेंटेंस बनाते हैं, इसका क्या बनता है, 7 penguins and then plus, plus का साइन क्योंकि हम लोगों ने टोटल फाइंड करने हैं, and then 7 penguins plus 9 penguins, 9 penguins. So total कितने हुए? 7 प्लस 9 16 पेंगुइन्स। सो इस तरह आप लोग जो है आपकी टीचर आपको और स्टोरीज प्रोवाइड कर देंगे, आपने उनको रीड करना है और अंडरस्टैंड करना है। 16 पेंगुइन्स। तो अब आ जाएं नेक्स्ट आज का जो कॉन्सेप्ट है उसकी तरफ। ये स्टोरी आपने रीड करनी है, ये आपकी बुक में गिवन है। क्या है? I have 4 green leafy plants at my home and my friend came to my home and after seeing green leaf plants he told me that he has purple, he has purple, sorry, 9 purple plants. Means कि उसके पास, मेरे पास कितने हैं? 4 ग्रीन प्लांट्स हैं। एंड देन एक दोस्त आता है और वो कहता है उसके पास जो कितने प्ल-, अ, प्लांट्स हैं, नाइन, 9 पर्पल्स हैं। सो, तो टोटल कितने हैं? यहां पर 4 नहीं है, 5 आएगा। सो 5 ग्रीन लीफी प्लांट्स हैं और 5 ग्रीन लीफी प्लांट्स हैं। ये देखें 1 2 3 4 5, और पर्पल कितने हैं? 9। 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9 जो फ्रेंड के, अ, पास हैं। तो टोटल कितने हुए? इसी को हम लोगों ने नंबर सेंटेंस में राइट करना है। कैसे राइट करेंगे? 5 plants and 9 plants make 14 plants. So जब हम लोगों ने इक्वेशन टाइप में राइट किया, एंड की जगह प्लस का साइन, मेक की जगह इक्वल का sign, so 5 plus 9 that is equal to 14। Total जो प्लांट्स हैं वो 14 बन गए। इसी तरह आप लोगों ने नंबर स्टोरीज को रीड करना है और स्टेटमेंट्स को जनरेट करना है, एडिशन सेंटेंस को।
अब आ जाएं ग्रुप टास्क की तरफ। टीचर जो है स्टूडेंट्स को ग्रुप्स में डिवाइड कर दें और फिर हर ग्रुप को जो है एक टास्क शीट दें जो कि हर ग्रुप ने कंप्लीट करनी है। जैसा कि ये नंबर स्टोरीज को रीड करेंगे इन हर ग्रुप जो है और उसके बाद इस स्टोरी में यहां पर सेंटेंस राइट करेगा जो एडिशन सेंटेंस है। कैसे, फर्स्ट मैं कर देता हूं, बाकी जो है वो स्टूडेंट्स हर ग्रुप खुद करेगा। Danny had 5 toy cars, he got 8 more toy cars for his birthday. How many does he have now? Means के टोटल कार कितनी है, पहले कितनी थी, 5 toy cars and 8 more cars. So इसको कैसे लिखेंगे, 5 toy cars plus 8 toy cars plus and, plus की जगह हम लोग एंड भी लगा सकते हैं, and 8 toy cars makes, total कितनी बनती है, 8 plus 5 13 cars, toy cars. So इसको हम लोग ऐसे राइट कर सकते हैं, 5 plus 8 equal to 13। So this is the addition sentence. Similarly आपने बाकी के सारे पार्ट्स जो हैं वो खुद कंप्लीट करने हैं और कंप्लीट करने के बाद इस टास्क शीट को हर ग्रुप ने अपने टीचर को सबमिट कर देना है। तो अब आ जाएं इंडिविजुअल टास्क की तरफ। इंडिविजुअल टास्क में हर स्टूडेंट को टीचर जो है वो अलहदा से एक Worksheet प्रोवाइड कर देंगी जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है और वहां से लेकर ये Worksheet कंप्लीट, अ, प्रोवाइड करनी है और उसके बाद स्टूडेंट्स ने, इंडिविजुअल स्टूडेंट ने ये कंप्लीट करनी है। यहां पर देखें, yesterday my 3 friends and me was playing ludo with 2 dice. At first throw Ahmed got this. ये कितने हैं डॉट्स, ऊपर वाले जो डॉट्स हैं वो कितने हैं फर्स्ट थ्रो में, 4, and then second and on another throw he got 6। मतलब जो है कि 2 डाइस हैं उनको फर्स्ट थ्रो में, अ, किया फेंका तो आपके पास कितने आ गए, अहमद के पास 6 बन गए, 6 डॉट्स। सो 4 प्लस 2, एक डाइस के ऊपर 4 है, दूसरे के ऊपर 2 है, तो 6 डॉट। और नेक्स्ट थ्रो में सिक्स सिक्स एंड कितने बन गए, 1, 7। सो इनको किस तरह राइट करेंगे, 6 एंड 7 मेक्स 13।
सिमिलरली इनको हम लोग क्या राइट करेंगे? Six plus seven equal to thirteen. इसी तरह आप लोगों ने ये Worksheet कंप्लीट करनी है, जो ब्लैंक्स है उनको कंप्लीट करके अपने टीचर को सबमिट करवा देना है। आज का जो हमारा एसएलओ था, इसको हम लोग रैप अप की तरफ आते हैं। हमारा आज का जो एसएलओ था वो ये था कि एडिशन स्टोरी कोई भी गिवन है और उसमें से हम लोगों ने उस स्टोरी को रीड करना है। रीड करने के बाद एडिशन स्टेटमेंट बनानी है या इक्वेशन लिखनी है। एंड then उसके बाद क्या है, addition sentence making is required in a addition stories. ये वो मेन डेफिनेशन टाइप है और इसको आप लोगों ने देख लेना है। अब आप लोगों ने टास्क आप लोगों का क्या है होमवर्क में, वो आपने कंप्लीट करना है। होमवर्क देखें, ये Worksheet है, ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अवेलेबल है, वहां से आपने ये प्रिंट आउट लेना है और इस शीट को कंप्लीट करना है। स्टोरी को केयरफुली आपने रीड करना है और उसके बाद आपने एडिशन सेंटेंस राइट कर देना है। यहां पर टू स्टोरीज हैं, इनको आप कंप्लीट कर लें और कंप्लीट करने के बाद आपने ये Worksheet जो है टीचर को सबमिट करनी है और इसके साथ एक्स्ट्रा प्रैक्टिस शीट है जिनकी आपने घर पे प्रैक्टिस करनी है और उसमें भी यही चीजें हैं कि कुछ नम-, अ, जो है एडिशन स्टोरीज गिवन है, उन स्टोरीज को प्रॉपरली रीड करना है। रीड करने के बाद उनको आपने उनके स्टेटमेंट्स जो हैं एडिशन स्टेटमेंट्स उनको आपने यहां पर राइट कर देना है। तो स्टूडेंट्स ये काम कंप्लीट करने के बाद आप अपना जो होमवर्क है वो अपने टीचर को सबमिट करवा दें। अब आ जाए डिस्क्रिप्शन बॉक्स की तरफ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों के लिए lesson plans, extra activities and PowerPoint presentations available हैं। Students thank you very much. I hope कि आप लोगों को आज के लेसन की समझ आ गई होगी। इंशाल्लाह अब हम लोग अपने नए लेसन में दोबारा मिलेंगे।